नमस्कार दोस्तों, indian polity के इस स्पेशल सीरीज़ में आपका स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे राइट to equality के बारे में, जो कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो राइट to equality के बारे में हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि राइट to equality है क्या, फिर उसके बारे में हम बात करेंगे कि संविधान में इसके बारे में क्या प्रावधान है, और फिर किस अनुच्छेद में राइट to equality के बारे में बात किया गया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें समानता का अधिकार यानी कि राइट to equality के बारे में, तो यह अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक है और इसमें कुल पाँच अनुच्छेद हैं। तो एक एक अनुच्छेद के बारे में हम पहले थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर उसके बारे में हम ब्रीफ में जाएंगे। तो अनुच्छेद 14 कहता है कि विधि के समक्ष समता एवं विधियों का समान संरक्षण होगा। फिर उसके बाद अनुच्छेद 15 कहता है धर्म, मूल वंश, लिंग, जाति, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। फिर उसके बाद अनुच्छेद 16 कहता है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता होगी। फिर उसके बाद अनुच्छेद 17 कहता है अस्पृश्यता का अंत और उसका आचरण निषिद्ध करता है। फिर उसके बाद सेना और शिक्षा संबंधी सम्मान जो है उसको छोड़ के बाकी सभी सम्मान उपाधियाँ जो दी जाती हैं उस पर रोक लगाता है। तो अगर हम बात करें अनुच्छेद 14 की, तो अनुच्छेद 14 में बहुत ही साफ-साफ लिखा है कि राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। प्रत्येक व्यक्ति चाहे वह नागरिक हो या विदेशी हो, सब पर यह अधिकार लागू होगा। यानी कि पहली बात कि जो भारत का नागरिक है चाहे वो विदेशी है, अगर भारत के राज्य क्षेत्र में है तो उसे विधि के समक्ष समानता और विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं किया जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो विधि के समक्ष जो समता है ये ब्रिटिश मूल का है, जो कि आप जानते होंगे कि एक डाइसी थे, उनका ये थ्योरी है। फिर इसके बाद अगर हम बात करें विधियों का समान संरक्षण, तो यह अमेरिका के संविधान से लिया गया है। और अगर हम विधि के समक्ष समानता की बात करें तो किसी व्यक्ति के पक्ष में विशिष्ट विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति, फिर साधारण विधि या साधारण विधि न्यायालय के तहत सभी व्यक्तियों के लिए समान व्यवहार। कोई व्यक्ति चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे ऊंचा हो चाहे नीचा हो, चाहे अधिकारी हो चाहे गैर अधिकारी हो, वह विधि के ऊपर नहीं होगा। तो ये कौन बात करता है? ये बात करता है विधि के समक्ष समानता की। लेकिन क्या ये पॉसिबल है? नहीं, ये थोड़ा सा अजीब हो सकता है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं कि जो विधि बनाया जाएगा वो सभी के लिए इक्वल होगा, लेकिन एक विकलांग और एक आम इंसान के लिए जो विधि बनेगा क्या वो सेम हो सकता है? नहीं, जो विकलांग है उसको थोड़ा सा रिलैक्सेशन देना पड़ेगा हमें। तो ये इसको हम अगर बात करें तो इसको नकारात्मक शैली में लेते हैं और ये जो विधियों का समान संरक्षण है इसको सकारात्मक शैली में लेते हैं। और अगर हम विधियों के समान संरक्षण की बात करें तो इसमें बोलता है कि समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के लिए समान नियम बनाए जाएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद अगर हम बात करें इसके अगर कुछ अपवाद अगर बात करें समानता के अधिनियम के अंतर्गत अगर कुछ अपवाद जो हैं तो इसमें एक है जैसे भारत के राष्ट्रपति और राज्यपाल, इस अनुच्छेद के तहत जो अपवाद है उसमें राष्ट्रपति और राज्यपाल को जो तीन सौ इकसठ अनुच्छेद के तहत जो शक्तियाँ मिली हैं इसमें कुछ अपवाद वो पेश करती हैं, जैसे कि राष्ट्रपति या राज्यपाल अपने कार्यकाल में किए गए किसी कार्य के लिए किसी निर्णय के प्रति देश के किसी भी न्यायालय में जवाबदेह नहीं होंगे। इसके अलावा बात करें राष्ट्रपति या राज्यपाल के विरुद्ध उनकी पदावधि के दौरान किसी भी न्यायालय में किसी भी प्रकार की दंडात्मक कार्यवाही प्रारंभ नहीं की जाएगी। फिर इसके बाद अगर हम बात करें राष्ट्रपति या राज्यपाल की पदावधि के दौरान उनकी गिरफ्तारी या कारावास के लिए जो भी प्रक्रिया है वो प्रारंभ नहीं की जाएंगी। ये अनुच्छेद चौदह में जो समानता का अधिकार है इसके थोड़ा सा ये अपोजिट, यानी कि अपोजिट तो नहीं बोलेंगे लेकिन हाँ इसका ये अपवाद है। इसके बाद अगर हम बात करें अनुच्छेद पंद्रह की, तो अनुच्छेद पंद्रह जो है ये बात करता है राज्य किसी नागरिक के प्रति केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या धर्म स्थान सॉरी जन्म स्थान को लेके विभेद नहीं करेगा। इसको मैंने काफ़ी स्लोली पढ़ा क्योंकि आप यहाँ पे एक वर्ड देखिए केवल, इसको हाईलाइट करिए और दूसरा विभेद, केवल यानी कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान को लेके विभेद नहीं करेगा। इसके अलावा वो विभेद कर सकता है राज्य, लेकिन सिर्फ इतना। तो ये कई जगह पे पूछा जा सकता है केवल, तो ये केवल बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आप याद करिए कि यहाँ पे केवल लिखा गया है, सिर्फ इन्हीं से रिलेटेड, बाकी पे वो विभेद कर सकता है, बाकी जो अन्य प्रावधान में विभेद कर सकता है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें कोई नागरिक केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पे भेदभाव नहीं करेगा। तो आप बोलेंगे दोनों तो इक्वल है, एक्चुअली दोनों इक्वल नहीं है, ये राज्य को बोलता है और ये नागरिक को बोलता है, यानी कि राज्य यहाँ पे विभेद नहीं करेगा और यहाँ पे कोई नागरिक ऐसा नहीं करेगा। जैसे कि सार्वजनिक जो दुकान होते हैं, जो भोजनालय हो गए, तो ऐसे स्थान जो मनोरंजन के स्थान हो गए, वहाँ पे ऐसा नहीं करेगा। हालांकि इसमें थोड़ा सा ये देखिए आप, राज्य, इस राज्य को इस बात की अनुमति है कि बच्चों, महिलाओं के लिए कुछ विशेष जो प्रावधान है उनकी व्यवस्था कर सकता है, और राज्य को इसकी अनुमति रहेगी कि सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े लोग हैं, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लोग हैं, उनके लिए कुछ विशेष उपबंध करेगा राज्य। तो इसी के द्वारा जो एक ओबीसी का आरक्षण जो दिया गया था सत्ताईस परसेंट, वो भी अनुच्छेद पंद्रह के तहत ही अगर देखें तो उसमें आता है। अगर हम इसमें थोड़ा सा और अच्छे से अगर बात करें कि क्या था ये, तो जो इसको एक्चुअली जोड़ने के लिए प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में करके पंद्रह में भाग चार जोड़ा गया था। और इसमें क्या लिखा गया कि एस टी, एस सी व सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर पिछड़े लोगों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की जाएगी। इसके बाद फिर शैक्षणिक जो व्यवस्था की जाएगी और फिर उसके बाद तिरन जो नाइन्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था वो 2006 में था। इसमें क्या किया गया कि इसमें पंद्रह चार जोड़ा गया, माफ़ कीजिएगा पंद्रह पाँच जोड़ा गया और इसमें कहा गया कि उच्च शिक्षण संस्थानों में आरक्षण दिया जाएगा। चार और पाँच में अंतर यह है कि जो चार में बात किया गया है कि शिक्षण संस्थानों में किया जाएगा और पाँच में बात किया गया है कि उच्च शिक्षण संस्थानों में आरक्षण दिया जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कि ओबीसी हो या फिर उसमें भी जो क्रीमी लेयर तबके का जो वो बात है वो भी यहीं से आता है। फिर इसके बाद अगर हम बात करें अनुच्छेद सोलह जो है, तो अनुच्छेद सोलह बात करता है रोजगार में अवसर की समानता, यानी कि राज्य के अधीन किसी पद पे नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होगी। फिर उसके बाद राज्य नियुक्तियों में आरक्षण की व्यवस्था कर सकता है या किसी पद को पिछड़े वर्ग के पक्ष में बना सकता है जिसका कि राज्य के में समान प्रतिनिधित्व नहीं होता है। यानी कि आप यहाँ पे देखिए समान प्रतिनिधित्व नहीं है, यानी कि जो रिजर्वेशन ओबीसी को दिया गया है वो इस आधार पे दिया गया है कि उनका उस क्षेत्र में एक जितनी उनकी जनसंख्या है उतना उनका उस क्षेत्र में प्रतिनिधित्व नहीं है। इस बेसिस पे राज्य जो है वो दे सकता है। इसी में जो एक मंडल आयोग आया था, मंडल आयोग अपने जो परिणाम पेश किया था, इसके बाद जो ओबीसी को आरक्षण दिया गया था, तो आप यहाँ से उसको हाईलाइट कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगर हम इसी में बात करें तो एक बात और यहाँ पे देखिए, दो शब्द और यहाँ पे जुड़े हैं। पहला कि एक जो जन्म स्थान है वो तो ठीक है, इसके आधार पे व्यक्ति कहाँ पे रह रहा है इसके आधार पे भी राज्य भेदभाव नहीं करेगा, लेकिन राज्य अगर चाहे तो निवास के आधार पे भेदभाव कर सकता है और कानून भी बना सकता है, लेकिन ये कानून बनाने का अधिकार संसद को होगा, ना कि राज्य को। फिर अगर इसमें सोलह चार एक जो अनुच्छेद है, इसमें जो बात की गई सरकारी नौकरियों का आरक्षण जो है वो अपर्याप्त है, जो कि हमने यहाँ पे बात किया। पिछड़े वर्गों का पता लगाने के लिए हमारे संविधान में एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद तीन सौ, हमारे संविधान में एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद तीन सौ चालीस। इसके द्वारा राष्ट्रपति एक आयोग बनाएंगे।
इसके तहत राष्ट्रपति एक आयोग बनाएंगे और उसके द्वारा पिछड़े वर्गों का पता लगाएंगे। तो ये जो पहला था, यानी कि पहला जो आयोग बनाया गया था उन्नीस सौ तिरपन में काका कालेलकर आयोग की स्थापना की गई थी और उन्होंने अपनी जो सिफारिश दी थी उसमें पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने की बात की थी और ये सिफारिश उन्होंने 1955 में पेश किया। फिर उसके बाद 1978 में बीपी मंडल आयोग का गठन किया गया और उन्होंने 1978 में अपनी सिफारिशें पेश की और फिर अगस्त 1990 में वीपी सिंह जो हैं उन्होंने ओबीसी को 27 परसेंट रिजर्वेशन दिया। इसके द्वारा अगर आज हम बात करें तो जो एससी को पंद्रह परसेंट, एस टी को seven point five percent, O B C को ट्वेंटी सेवन परसेंट, कुल मिला के बात करें तो forty nine point five percent reservation है। और इसके बाद इसी में एक जो बहुत फेमस केस था इसके बाद जो आया, यानी कि जब ये रिजर्वेशन दिया गया ओबीसी को, इसके बाद जो एक फेमस केस आया Indira Sawhney versus Union of India का 1992 में, इसमें बात किया गया था कि ओबीसी को सामाजिक आधार पर तो आरक्षण दे दिया गया था, लेकिन सामान्य वर्ग को आर्थिक आधार पर आरक्षण नहीं दिया गया, क्योंकि इसमें ओबीसी के साथ साथ जो सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं उनको 10 परसेंट आरक्षण की बात की गई थी, लेकिन उसको सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया था और कहा था कि 50 परसेंट से आरक्षण ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन हाँ विशेष परिस्थितियों में ये बढ़ सकता है। इसके अलावा इसमें क्रीमी लेयर भी जोड़ा, यानी कि जो भी ओबीसी कैटेगरी से आ रहा है और वह एक अच्छे फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग करता है, तो अगर वो क्रीमी लेयर की कैटेगरी में आता है तो उसको यह आरक्षण नहीं मिलेगा। क्रीमी लेयर के बारे में किसी दिन और हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ये काफ़ी एक ब्रॉड टॉपिक है। और फिर इसके बाद एक बात, फिर अगर हम बात करें अनुच्छेद सत्रह की, तो अनुच्छेद सत्रह जो है अस्पृश्यता का अंत की बात करता है, अस्पृश्यता का अंत। और इसी को समाप्त करने के लिए 1955 में सिविल राइट्स और फिर सिविल राइट्स प्रोटेक्शन एक्ट बना। फिर इसके बाद बात करें हम 1989 में S T S C act, इसी को, इसी के अनुच्छेद सत्रह से उनको शक्ति मिलती है। अस्पृश्यता, अगर बात करें अस्पृश्यता जो शब्द है ये क्या है, तो इसको ना तो संविधान में ना तो अधिनियम में परिभाषित किया गया है कि अस्पृश्यता क्या होगा। फिर उसके बाद अगर हम बात करें अनुच्छेद 18 की, तो अनुच्छेद 18 में बात किया जाता है कि उपाधियों का अंत किया जाएगा। उपाधि, अच्छा ये उपाधि कौन से होंगे, तो राज्य कोई भी उपाधि प्रदान नहीं करेगा सिवाय उसके जो अकादमिक और सैन्य उपाधि होंगे। अर्थात अकादमिक उपाधि जैसे मान लीजिए कि आपने पीएचडी कर लिया तो आपके सामने नाम के सामने डॉक्टर लग जाता है, या फिर कोई परमवीर चक्र विजेता है, परमवीर चक्र जिसे मिला है, चाहे अशोक चक्र मिला है सेना में, तो ऐसे उपाधियों के अलावा बाकी सभी उपाधियाँ जो भारत में है वो प्रति वो उनका अंत करा गया। फिर इसके अलावा बात करें, भारत का कोई नागरिक विदेशी राज्य से कोई भी उपाधि प्राप्त नहीं करेगा। जैसे कि ब्रिटेन एक नाइटहुड की उपाधि देता है जिसमें नाम के आगे सर लग जाता है, तो ऐसी कोई भी उपाधि भारत का कोई नागरिक विदेशी राज्य से प्राप्त नहीं करेगा। और राज्य के अधीन लाभ या विश्वास का पद धारण करने वाला कोई भी व्यक्ति किसी विदेशी राज्य या उसके अधीन किसी रूप में कोई भेंट, उपलब्धि, पद राष्ट्रपति की सहमति के बिना स्वीकार नहीं करेगा। और अगर मान लीजिए उसे स्वीकार अगर कहीं से मिल रहा है तो पहले वो राष्ट्रपति से हमारे परमिशन लेगा, और अगर राष्ट्रपति जी उसके लिए परमिशन ग्रांट कर देते हैं तो फिर उसे वो पद मिल जाएगा। फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आज का लेक्चर हमारा ये यहीं तक रहता है। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके आगे डिस्कस करेंगे समानता के बाद, जो कि 18 तक आज हम डिस्कस कर लिए हैं, तो नेक्स्ट लेक्चर में 19 से 22 तक के बारे में बात करेंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर नहीं पसंद आ रहा है तो आप डिसलाइक कर दीजिए चैनल को या फिर वीडियो को। बाकी अगर पसंद आ रहा है तो शेयर करिए। Thanks for watching.